सो गुड मॉर्निंग गाइस, और सबसे पहले happy Independence Day to you all. और इस बार ये हम चौहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मना रहे हैं, यानी कि आज तारीख है 15 अगस्त 2020। तो 15 अगस्त 2020 से जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे वो सभी हम डिस्कस करेंगे आज के इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न है, हाल ही में किस बैंक ने शौर्य केजीसी कार्ड को लॉन्च किया है? तो आंसर होगा एचडीएफसी बैंक ने। तो अभी एचडीएफसी बैंक ने स्वतंत्रता दिवस से पहले एक स्पेशल कार्ड लॉन्च किया है जिसका नाम है शौर्य केजीसी कार्ड। केजीसी कार्ड मतलब किसान गोल्ड क्रेडिट कार्ड। तो ये आर्म्ड फोर्सेस के लिए लॉन्च किया गया अपनी तरह का पहला कार्ड है। इस कार्ड पर 10 लाख का लाइफ कवर मिलेगा और आर्म्ड फोर्सेस के जवान इस कार्ड का इस्तेमाल कृषि कार्य से जुड़ी जरूरतों के लिए फाइनेंस की सुविधा प्राप्त करने के लिए कर सकेंगे। तो इस कार्ड का नाम याद रखना है शौर्य केजीसी कार्ड। किसने लॉन्च किया? एचडीएफसी बैंक ने। एचडीएफसी बैंक की बात करें उससे पहले मैं आपको बताऊं, फेमपे के बारे में आपने सुना होगा। भारत का पहला नंबरलेस कार्ड इन्होंने लॉन्च किया था नाबालिगों के लिए, टीनेजर्स के लिए। और एक्सिस बैंक अभी न्यूज में क्यों था? Automated voice assistant A X double A launch किया था। और बैंक ऑफ बड़ौदा ने insta click saving account launch किया था। बाकी एचडीएफसी बैंक की बात करेंगे। अच्छा, एचडीएफसी मतलब क्या होता है? Housing development and finance corporation, जिसकी स्थापना 1994 में हुई थी। मुंबई में मिलेगा हेडक्वार्टर। और इसके जो नए एमडी सीईओ बने थे उनका नाम है शशिधर जगदीशन। और इसकी टैगलाइन है वी अंडरस्टैंड योर वर्ल्ड. अभी इसने हैशटैग हम हार नहीं मानेंगे सॉन्ग लॉन्च किया था, सेफ्टी ग्रिड अभियान लॉन्च किया था, समर ट्रीट अभियान लॉन्च किया था, senior citizen care fixed deposit योजना शुरू की थी। और जो इसके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं केजात भरूचा, उनको रीअपॉइंट किया गया था। जिप ड्राइव नाम से ऑनलाइन ऑटो लोन सुविधा शुरू की थी इसने। तो इतने पॉइंट्स आपको याद रखने हैं एचडीएफसी से। हम बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में विश्व अंग दान दिवस यानी कि ऑर्गन डोनेशन डे कब मनाया गया? तो आंसर होगा 13 अगस्त को। तो हर साल 13 अगस्त को विश्व स्तर पर ऑर्गन डोनेशन डे के रूप में मनाया जाता है। ये दिन अंग दान के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने और मृत्यु के बाद लोगों को अंग दान करने के लिए प्रेरित करने के लिए मनाया जाता है। अब इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, तो अगस्त में अभी कौन-कौन से इंपॉर्टेंट डे हमने मनाए हैं? 1 अगस्त को हमने मुस्लिम महिला अधिकार दिवस मनाया। 1 अगस्त को ही राष्ट्रीय पर्वतारोहण नेशनल माउंटेन क्लाइंबिंग डे के रूप में मनाया था। 3 अगस्त को विश्व संस्कृत दिवस मनाया। 6 अगस्त को हिरोशिमा डे मनाया। 7 अगस्त को नेशनल हैंडलूम डे मनाया। 9 अगस्त को एक तो नागासाकी डे मनाया था और एक वर्ल्ड ट्राइबल डे मनाया था, विश्व आदिवासी दिवस। और 10 अगस्त को वर्ल्ड बायोफ्यूल डे मनाया था, जिसकी थीम थी बायोफ्यूल्स टुवर्ड्स आत्मनिर्भर भारत। और 10 अगस्त को ही अंतरराष्ट्रीय शेर दिवस मनाया था।
फिर 12 अगस्त को इंटरनेशनल यूथ डे मनाया, जिसकी थीम थी youth engagement for global action, और 12 अगस्त को ही विश्व हाथी दिवस मनाया था। उसके अलावा याद रखना, अगस्त का जो पहला सप्ताह होता है 1 से 7 अगस्त को, वो हम वर्ल्ड ब्रेस्ट फीडिंग डे के रूप में मनाए थे, जिसका थीम था support breast feeding for a healthier planet. बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में आई बी एच यानी कि इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस के नए नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा एस एस मुंदड़ा को। तो आरबीआई के पूर्व डेप्यूटी गवर्नर हैं ये S S Mundada. S S मतलब होता है सुभाष चरण मुंदड़ा, और अभी इन्हीं को इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस का नया नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन नियुक्त किया गया है। तो इनका नाम आपको याद रखना है। बाकी हर्ष कुमार भनवाला जो कि पहले नाबार्ड के अध्यक्ष हुआ करते थे, अभी ये कैपिटल इंडिया फाइनेंस लिमिटेड के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन बन गए हैं। मनोज सिन्हा की बात करेंगे, जम्मू कश्मीर के दूसरे लेफ्टिनेंट गवर्नर बन गए हैं, और प्रदीप कुमार जोशी UPSC के नए अध्यक्ष बन गए हैं। और India Bulls housing finance limited की बात करेंगे, इसकी स्थापना 2005 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको गुरुग्राम में। बढ़ते हैं आगे। और गाइज अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसे लाइक करते हुए चलना। देखिए आप लोगों ने अभी लाइक किया है या नहीं किया है, नहीं किया है तो अभी इसको लाइक कर दीजिए, लास्ट तक आप लोग भूल जाओगे मैं कह रहा हूँ। और हाँ, इसे शेयर भी जरूर कर देना अपने दोस्तों के साथ में। और अगर आप में से कोई स्टूडेंट इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहा है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद में पास में बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आगे के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें, ताकि आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। बेल आइकन को प्रेस करना जरूरी है। चलिए बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में किसने CEO of the year award जीता है? तो आंसर होगा गगन अरोड़ा ने। तो अभी गगन अरोड़ा को हाल ही में इंडियन अचीवर्स फोरम इंडिया के द्वारा CEO of the year 2020 award से सम्मानित किया गया है। कौन है ये गगन अरोड़ा? ये वर्टेक्स ग्लोबल सर्विसेज के सीईओ हैं और इन्हीं को CEO of the year award 2020 दिया गया है। तो इनका नाम याद रखना है। बाकी सुदर्शन साहू की बात करेंगे, अभी आपको याद होगा धर्मपद पुरस्कार जीता था इन्होंने। बाकी अर्चना सोरेंग की बात करेंगे तो क्लाइमेट चेंज पर यूनाइटेड नेशन के युवा एडवाइजरी ग्रुप के लिए इनको चुना गया था। रतन लाल विश्व खाद्य पुरस्कार 2020 जीता था इन्होंने। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में गुजरात में दो ओवर ब्रिजों का नाम किनके नाम पर रखा गया है? तो आंसर होगा अरुण जेटली और सुषमा स्वराज के नाम पे, दोनों के नाम पे रखा गया है। तो अभी गुजरात में जो अहमदाबाद शहर है उसके दो ओवर ब्रिजों का नाम स्वर्गीय अरुण जेटली जी और सुषमा स्वराज जी के नाम पे रखा गया है। तो इनकम टैक्स सर्किल में बन रहे फ्लाईओवर को अरुण जेटली फ्लाईओवर, तो इनकम टैक्स सर्किल में बन रहे फ्लाईओवर को अरुण जेटली फ्लाईओवर के नाम से जाना जाएगा, जबकि अंजलि चौराहे पर बन रहे फ्लाईओवर को सुषमा स्वराज ब्रिज के नाम से जाना जाएगा।
अच्छा, इनके अलावा रानिप क्षेत्र में Railway ओवरब्रिज को आत्मनिर्भर गुजरात Railway फ्लाईओवर के नाम से जाना जाएगा। बाकी अरुण जेटली जी के नाम से और क्या-क्या नाम रखे गए थे मैं आपको याद दिलाता हूँ। एक तो फरीदाबाद का national institute of financial management का नाम है, वो इनके नाम पे रखा गया है। एक दिल्ली का फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नाम भी इनके नाम पे रखा गया है। और अभी कुछ दिन पहले की बात है, अरुण जेटली जी के नाम पर राज्यसभा में कर्मचारी कल्याण योजना शुरू हुई थी। बाकी सुषमा स्वराज जी की बात करेंगे तो एक ही पॉइंट याद रखना है, हरियाणा सरकार ने अंबाला बस स्टैंड का नाम इनके नाम पे रखा था। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में जारी अमृत योजना Ranking में टॉप पे कौन सा राज्य रहा, तो आंसर होगा उड़ीसा। तो आवास व शहरी मामलों के मंत्रालय ने अभी हाल ही में अमृत योजना के तहत राज्यों की Ranking जारी की है और इसमें उड़ीसा टॉप पे रहा है। अमृत मतलब हो गया Atal mission for rejuvenation and urban transformation scheme. तो इस योजना का उद्देश्य है राज्य के शहरी क्षेत्रों के घरों में पाइप से जलापूर्ति प्रदान करना और शहरों में सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांटों का निर्माण करना और हरित स्थानों में सुधार करना। तो फर्स्ट पे उड़ीसा रहा है, सेकंड पे चंडीगढ़ हो गया, थर्ड पे है तेलंगाना और फिर है गुजरात और फिर कर्नाटका है। तो फर्स्ट है उड़ीसा, ये आप याद रखना। और ये जो अमृत योजना है इसको 2015 में प्रधानमंत्री मोदी जी ने शुरू किया था। अब बात उड़ीसा की है तो ये रहा मैप में उड़ीसा, कैपिटल इसकी भुवनेश्वर है। और आपको याद होगा इस साल जो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का पहला संस्करण है वो यहीं पे हुआ था, जिसमें टॉप पे रहा था पंजाब यूनिवर्सिटी। और भारतीय Railway ने वेस्ट टू एनर्जी प्लांट ये भी स्थापित किया है भुवनेश्वर में। मुख्यमंत्री है नवीन पटनायक। और नवीन पटनायक जी से दो पॉइंट याद रखो। एक तो अभी इन्होंने अपने पिता के ऊपर एक बुक लॉन्च की थी जिसका नाम है the adventure of daredevil democrat. और नवीन पटनायक को इस साल पेटा ने हीरो टू एनिमल अवार्ड दिया था। पेटा ये जानवरों के हितों के लिए काम करने वाली एक संस्था है। गवर्नर है गणेशी लाल। उड़ीसा हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस बने थे अभी मोहम्मद रफीक। और अभी हमने पढ़ा था यूनेस्को ने सुनामी तैयारी को लागू करने के मामले में पहला राज्य घोषित किया था उड़ीसा को। एक्चुअली उड़ीसा के दो गांव थे इस मामले में, एक तो था वेंकट रायपुर गांव और नोलिया साही गांव। और अभी उड़ीसा में पीले रंग का कछुआ भी देखा गया था। उसके अलावा उड़ीसा सरकार ने किन्नरों यानी कि ट्रांसजेंडर्स को मधु बाबू पेंशन योजना में शामिल किया है। और सरकारी भूमि की सुरक्षा के लिए स्पेस टेक्नोलॉजी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग करने वाला पहला राज्य बना उड़ीसा। और उड़ीसा सरकार ने ही हरित आवरण बढ़ाने के लिए सबूजा उड़ीसा पहल शुरू की है। उसके अलावा जनजातीय हॉस्टल्स के लिए आईएसओ सर्टिफिकेट पाने वाला पहला राज्य भी बना है उड़ीसा। और 2023 में जो आपके हॉकी वर्ल्ड कप होंगे वो उड़ीसा के भुवनेश्वर और राउरकेला में होंगे।
अभी उड़ीसा ने ही विशेष आजीविका हस्तक्षेप योजना शुरू की थी और बंदे उत्कल जननी को स्टेट सॉन्ग का दर्जा मिल चुका है, जिसे लिखा है के लक्ष्मीकांता महापात्रा ने। अच्छा, ये जो आप देख रहे हो ये है भारत की सबसे बड़ी और दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी खारे पानी की तटीय झील, जिसे कहते हैं चिल्का लेक। और उड़ीसा में आपको मिलेगा भारत का सबसे लंबा dam, longest dam of India, जिसको कहते हैं हीराकुद डैम, ये आपके महानदी पर है। तो ये आप याद रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में किस देश ने क्लीन प्लेट कैंपेन 2.0 नाम से एक अभियान शुरू किया है? तो आंसर होगा चाइना। तो अभी चाइना ने खाने की बर्बादी को कम करने के लिए एक नया अभियान शुरू किया है, जिसे क्लीन प्लेट अभियान 2.0 कहा जा रहा है। और क्लीन प्लेट अभियान का पहला संस्करण 2013 में लॉन्च किया गया था, जिसका उद्देश्य क्या है? अत्यधिक आधिकारिक दावतों और स्वागतों को प्रतिबंधित करना, जिससे खाने की बर्बादी कम हो। अब बात चाइना की है तो ये रहा मैप में चाइना, कैपिटल क्या है? बीजिंग है। और बीजिंग में ही आपको मिलेगा एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक का हेडक्वार्टर। करेंसी है रेनमिनबी, प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग। अभी आपको याद होगा चाइना ने मंगल पर अपना पहला स्वतंत्र मिशन तियानवेन वन को लॉन्च किया था। और यूनाइटेड नेशन ने जो global e waste monitor report जारी की थी उसमें टॉप पे रहा था चाइना। और चाइना जो है ना वो सशस्त्र व्यापार संधि यानी कि आर्म्स ट्रेड ट्रीटी में शामिल होगा। और अभी चाइना ने अपने पहले मानव रहित ड्रोन हेलीकॉप्टर का भी परीक्षण किया था, जिसका नाम है ए आर फाइव हंड्रेड सी। उसके अलावा आपको बता दूं 2022 में जो आपके विंटर ओलंपिक होंगे वो आपके बीजिंग चाइना में होंगे, जिसके मैस्कॉट हैं मुस्कुराता हुआ पांडा यानी कि बिंग ड्वेन ड्वेन और चीनी लालटेन यानी कि श्वेन रॉन रॉन। और 2022 में ही एशियन पैरा गेम्स होंगे चाइना में, जिसके शुभंकर हैं फेई फेई। और तीसरे एशियन यूथ गेम्स होंगे 2021 में चाइना के शांटाओ में। और 19वें एशियन गेम्स होंगे 2022 में चाइना के हांगझाओ में, जिसके शुभंकर हैं स्मार्ट ट्रिपलेट। और चाइना के साथ हम कौन सी एक्सरसाइज करते हैं? हैंड इन हैंड एक्सरसाइज करते हैं, जो लास्ट टाइम हमने की थी मेघालय के उमरोई में, दिसंबर की बात है। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में दिल्ली सरकार ने स्मॉग टावर के निर्माण के लिए टाटा प्रोजेक्ट्स लिमिटेड और किस आईआईटी के साथ समझौता किया? तो आंसर होगा आईआईटी बॉम्बे। तो अभी दिल्ली सरकार ने कनॉट प्लेस में एक स्मॉग टावर के निर्माण के लिए आईआईटी बॉम्बे और टाटा प्रोजेक्ट्स लिमिटेड के साथ समझौता किया है। तो इस समझौते में 20 मीटर ऊंचे स्मॉग टावर को हवा को शुद्ध करने के लिए कई एयर प्यूरिफायर के साथ लगाया जाएगा। और आईआईटी बॉम्बे से अभी क्या पॉइंट्स याद आते हैं आपको? एक तो इसने ध्रुव नाम से चिप डेवलप किया था, क्वारंटाइन एप्लीकेशन लॉन्च किया था और डिजिटल स्टेथोस्कोप जिसका नाम है आयु सिंक, वो भी इन्होंने बनाया था। बाकी आईआईटी कानपुर अभी न्यूज में था, एक तो स्वदेशी बीज गेंद यानी कि सीड बॉल्स इसने तैयार किए थे, शुद्ध नाम से सैनिटाइजिंग डिवाइस भी बनाया था और मोबाइल मास्टर जी नाम से टीचिंग सेटअप भी तैयार किया था आईआईटी कानपुर ने। और आईआईटी मद्रास की बात करेंगे तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखो, अभी इसने प्रोग्रामिंग और डेटा साइंस में दुनिया का पहला ऑनलाइन बीएससी डिग्री कोर्स शुरू किया है। और एचआरडी मंत्रालय ने जो नेशनल इंस्टीट्यूट Ranking जारी की थी उसमें ओवरऑल कैटेगरी में टॉप पे रहा था ये। और अभी पोर्टेबल हॉस्पिटल यूनिट भी इसने तैयार की थी जिसका नाम क्या रखा था, मेडिकैब। आईआईटी दिल्ली की बात करेंगे तो विश्व की सबसे सस्ती कोविड नाइन्टीन डायग्नोस्टिक किट जिसका नाम है कोरोश्योर इसने तैयार की थी। एक कोपाल 19 एप्लीकेशन भी लॉन्च किया था और प्रकृति नाम से डैशबोर्ड भी तैयार किया था कोविड नाइन्टीन के प्रसार की भविष्यवाणी करने के लिए। और एक एन सेफ नाम से रीयूजेबल मास्क भी तैयार किया था। बढ़ते हैं आगे। फिर हाल ही में भारतीय तट रक्षक बल ने किस नाम से एक अपतटीय गश्ती पोत लॉन्च किया? तो आंसर होगा सार्थक। तो अभी इंडियन कोस्ट गार्ड के लिए एक ऑफशोर पेट्रोल वेसल यानी कि अपतटीय गश्ती पोत सार्थक को लॉन्च किया गया। इसे गोवा शिप यार्ड के द्वारा स्वदेशी रूप से डिजाइन और निर्मित किया गया है और समुद्री सुरक्षा बढ़ाने के लिए तट रक्षक के द्वारा तैनात पांच ऑफशोर पेट्रोल वेसल की सीरीज में ये जो सार्थक है ये चौथे स्थान पर है। अच्छा, इंडियन कोस्ट गार्ड की बात करेंगे तो डायरेक्टर जनरल हैं कृष्ण स्वामी नटराजन। अच्छा, यहाँ से कुछ और मैं आपको पॉइंट रिवाइज कराता हूँ। अभी आपको याद होगा इंडियन कोस्ट गार्ड ने कमीशन किया था पहला coast guard offshore patrol vessel जिसका नाम था आईसीजीएस सचेत। कहाँ पे? गोवा में। आईसीजीएस मतलब इंडियन कोस्ट गार्ड शिप। इसके अलावा अभी छठवां coast guard offshore patrol vessel six जिसका नाम है वज्र, उसको भी लॉन्च किया गया था चेन्नई में। और अभी प्रेसिडेंट्स कलर अवार्ड दिया गया था आईएनएस शिवाजी को। तो ये भी आपको याद रखने, ये भी न्यूज में थे कुछ पॉइंट्स जो मैंने आपको रिवाइज करवाए। बढ़ते हैं आगे। फिर हाल ही में कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने के लिए भारत ने किस देश को एक मिलियन यूएस डॉलर की सहायता दी है? तो आंसर होगा एंटीगुआ और बारबुडा को। तो भारत ने कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने के लिए एंटीगुआ और बारबुडा, जो कि नॉर्थ अमेरिकन कंट्री है, इसको एक मिलियन यूएस डॉलर की सहायता दी है। और इसका उद्देश्य है देश में स्वास्थ्य के बुनियादी ढांचे में सुधार करना। अब ये कंट्री कहां पर है? तो ये रहा मैप में एंटीगुआ और बारबुडा। कैपिटल है सेंट जॉन्स और करेंसी है ईस्टर्न कैरेबियन डॉलर। बढ़ते हैं आगे।
फिर है हाल ही में Arrow two ballistic missile interceptor का सफल परीक्षण अभी किस देश ने किया है? तो आंसर होगा इजराइल ने। तो इजराइल ने अपने उन्नत मिसाइल रक्षा प्रणाली Arrow two ballistic missile interceptor का सफल परीक्षण किया है और भूमध्य सागर के ऊपर ये परीक्षण किया गया है। अब बात इजराइल की है तो ये रहा मैप में इजराइल, कैपिटल जेरूसलम है, करेंसी है इजरायली न्यू शेकेल, प्रधानमंत्री हैं बेंजामिन नेतन्याहू। अभी आपको याद होगा इजराइल ने अपनी एक सड़क का नाम बदल करके रविंद्रनाथ टैगोर जी के नाम पे रखा है। तेल अवीव सड़क था, उसका नाम बदल दिया, टैगोर स्ट्रीट कर दिया। और भारत की एक आईटी कंपनी है टीसीएस, वो इजराइल के पहले डिजिटल बैंक को लॉन्च करेगी। अभी आपको याद होगा इजराइल ने ओफेक 16 स्पाइस सैटेलाइट को भी लॉन्च किया था। और भारत और, और आपको याद होगा जो भारत है वो इजराइल के साथ मिलकर के कोविड 19 के लिए 30 सेकंड के रैपिड टेस्टिंग किट भी डेवलप कर रहा है। तो ये पॉइंट्स ध्यान रखना, बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में लॉरा मार्श ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर दी है। आपसे पूछा जा रहा है ये लॉरा मार्श ये किस देश से हैं? तो ये इंग्लैंड से हैं। तो इंग्लैंड की पूर्व ऑलराउंडर हैं ये लॉरा मार्श और अभी इन्होंने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर दी है। तो अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा गया था our only home a climate appeal to the world, इस बुक को किसने लिखा है? तो सही उत्तर होगा दलाई लामा ने। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और गाइज अगर वीडियोस अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आपने लाइक करना भूल गए हैं तो इसे एक लाइक ज़रूर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ में इसे शेयर ज़रूर करना। कम से कम एक स्टडी ग्रुप में इसे शेयर ज़रूर कर देना। तो गाइज इन सभी क्वेश्चंस का क्विज बना करके मैंने एप्लीकेशन पे अपलोड कर दिया है। तो अगर आपने वीडियो बिल्कुल ध्यान से देख लिया है तो वहां जाइए और इन सभी क्वेश्चंस का आप प्रैक्टिस लगा लीजिए ताकि ये सारे क्वेश्चंस आपको अच्छी तरीके से याद हो जाए। और जो नए स्टूडेंट इसे पहली बार देख रहे हैं आपको बता दूं कि क्विज में अब Ranking फीचर भी ऐड हो चुका है। तो अगर आप कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन राइट करते हो तो आपका नाम आपके फोटो के साथ टॉप टेन स्टूडेंट्स में आपको दिखाई देगा। आपको ही नहीं, जितने भी लोग क्विज लगाएंगे उन सबको दिखाई देगा, कुछ इस तरीके से, ताकि आपको भी एक अंदर से Motivation मिल सके कि आपको भी यहां तक पहुंचना है, ताकि सब लोग आपको टॉप टेन में देख सकें। और वैसे भी आप तो आपकी इन Current Affairs का रिवीजन करवाने के लिए मैं इसका ऑडियो भी तैयार कर रहा हूँ, तो दिन में चार से पांच मिनट निकाल करके वो आप ऑडियो सुन लीजिए ताकि आपका इन Current Affairs का फिर से रिवीजन हो जाए। क्योंकि आपको पता है चीज़ों को पढ़ना इंपॉर्टेंट है, लेकिन समय समय पर उनका रिवीजन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। रिवीजन नहीं करोगे तो वो सारी चीज़ें आप भूल जाओगे। तो आप ही के लिए मैं इसका रिवीजन ऑडियो तैयार कर रहा हूँ। तो उस ऑडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां जाकर के आप मुझे फॉलो कर लीजिए। और फॉलो करने के बाद में पास में जो बेल आइकन आएगा आप उसे जरूर दबा लेना, ताकि जब भी मैं ऑडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और एप्लीकेशन अगर अभी तक आपने डाउनलोड नहीं किए तो उसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा, वहीं पर आपको क्विज, वीडियो, पीडीएफ सब मिल जाएंगे। तो इस प्रश्न का उत्तर आता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करिए। चलिए अब मिलते हैं Current Affairs के रिवीजन वीडियो में। Thank you guys.